नमस्कार कैसे हैं नमस्कार मैं हुराकेश आप लोग के सामने स्वागत करता हूँ Current Affairs UPPCS के लिए 10.00 लेक्टर आप लोग के आगे हैं 9 लेक्टर अलरीडी आचुके हैं नहीं किया हैं तो कर लिजेगा अब तक 9 लेक्टर में मेरे हिसाब से 2500 से 300 गरंट अफेर आपके पास हो जाने चाहिए अगर आपने वो नहीं किये हैं तो प्लीज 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 कर लेजे उसको और वो उनको नोट डाउन भी करिएगा मज़ा तब है जब आप नोट डाउन कर लें उनको ज़रूर नोट डाउन करिएगा जो आपके लिए लग रहे हैं वहाना एक अच्छी रिवीजन बुकलेट बन जाएगी आपकी मार्केट में जितनी फी अवेलेवल मैगजीन हैं उन सब का जिस्ट लेके मैं कराता हूँ तो इसलिए आप जब कोई मैगजीन रिवाइज के पढ़ेंगे तो आपको लगेगा आप रिवीजन कर रहे हैं और मेरे करन्ट अफेर जो यह इस्पेशल वाले होते हैं मतलब परिक्षा की पहले वह मतलब प्लग बते अल्रेडी इसमें से आप कुछ छोड़ नहीं सकते ह उसे कई सारी चीज़ों को हटा दिया गया होता जो चीज़े नहीं आने लाइक होती है जिनका ट्रेंड में जो नहीं आ रहे हैं तो चलिए कुछ इंपॉर्टन करन्ट अफेर्स और और तीजी के साथ हमारा करन्ट अफेर्स वह डिफरेंट होता डिसकुशन के साथ हम आपको मिल जाएंगे और अगर आप लोग मुझे प्लीज बताजेगा कि करन्ट अफेर लाइव लेना है कैसे लेना है लाइव में थोड़े ज्यादा करन्ट अफेर हो जाएंगे लेकिन एक टाइमिंग मुझे बताजेगा नौ से साड़े नो की बीच में अगर स्टोखों इंटरनेशनल पीस रिसर्स इंसिट्यूट की कारे करती है विश्व में हथियारों की होड़ खतम हो और यह सब बड़ी बड़ी बात हैं लेकिन होता कुछ भी नहीं है इसी के साथ वो एक लिस्ट निकालती है जो एक रिपोर्ट जारी करती है जिसमें बताया ज पढ़ने है स्टॉप इसके उपर मैंने पूरा एक करन्ट टू मिनिट में पांच मिनिट का लगए से लेक्चर होना आया है वह जरूर देखिएगा थोड़ी कोशिच करके यहां में कोशन क्या आएगा कि सबसे ज़्यादा हथियारों का आयो तक कौन हो गया है इंपोर्ट ठीक विकास हमारे परोसी ऐसे है अब दुनिया यह थोड़ी से डिटा याद अख लीजे दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता कौन है यूएसे हाला सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है यूएसे ठीक है इन चीजों को प्लीज ध्यान देजिएगा इंडिय एक्सपोर्ट में 33 नमर पर आगया इंडिया भी अपने कुछ-कुछ मिसाइले यहां महां बेच रहा है जैसे फिलिपीन्स वगरा हो गया इनके साथ हमारे हुए हैं सब्होते ब्रामोक्स मिसाइल को लेके फिर वियतनाम भी कैसा देश है तो अच्छा है अब लोगोंने मा भालदीव को भी वार्शिप दिया है तो यह थोड़ा सा शॉट में यह रिपोर्ट ध्यान रखेगा प्रेपर में पूछेंगा इससे ठीक है जी नेक्स्ट कोशन है महात्मा गांधी की जब वीदेशों में कोई एक्टिविटी होती है तो उपरिक्षा में इंपॉर्टन ह जाते हैं तो मेडागासकर जो देखेंगे ना फ्री की महातिक उसके बगल में इतना बड़ा सा टापू है वह है मेडागासकर और वहां पे भारती दूतावास में महात्मा गांधी ग्रीन ट्राइंगल पार्क के स्थापना की गई है तो परिक्षा के लिहास से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ठीक नेक्स्ट नेक्स्ट क्या बोलना है यूए फस गया है FATF में FATF क्या है बच्चे Financial Action Task Force ठीक है Task Force ये एक संस्था है जो की Check and Balance करती है कि कोई ऐसा देश को टेरर फंडिंग तो नहीं कर रहा है क्मदब किसी देश की ऐसी एक्टिविटी की वज़ए से जो कट्रपंती संस्था है उनको फंडिंग तो नहीं हो पा रही है इसके लिए लिस्टिंग जारी करते ह पाकिस्तान काफी समय से इस लिस्ट में और इसमें नया नाम हो गया शामिल अरब अमीरात का तो यह ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर अरब देखेंगे तो यूई थोड़ा सा लिब्रल देश हुआ है और देशों के मुकाबले में अभी यहां के साशक की भी मिर्थी हो और चाहे उनका कार्वन फ्री शहर हो या जीरो कार्वन शहर हो या अलग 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 एक्टिविटीज हो इस पेस में लोग बहुत अच्छे काम कर रहे हैं स्पेस में फीमेल को भीजने वाले हैं स्पेस में अपना पहला मैं मिशन अपना पहला मिशन पूरा करने वाले है तो यह important है, ठीक है, next question, आरुशी वर्मा जी, आरुशी वर्मा जी कौन है, आरुशी वर्मा जी को चुना गया है, 2041 Climate for Antarctica campaign के लिए भारत की तरफ से, यह आरुशी वर्मा को question यहाद रखना, सिदे सिदे जी सब पूचते हैं, रटने वाले वाण लाइन है रही है, आरुशी वर्मा को select किया गया है, किस में भाग लेने के लिए 2041 Climate Force Antarctica campaign, यह important है, आप मुझे बताईएगा, यह campaign के बारे में, इस campaign के बारे में कितना जानते हैं, ठीक है, Climate Change में बताने क्या हो शक्ता नहीं है, लेकिन इस आरुशी वर्मा की concept में आप मुझे कुछ questions बताएगा, ठीक, चलिए, next question की होड़ अगर देखें, चैनल पर नहीं है तो subscribe कर दिजएगा, subscribe जरूर करेगा, दोस्तों तक PDF शेक किजिएगा, यह PDF मिल लगे टेलिग्राम ग्रूप में, टेलिग्राम ग्रूप में बिल्कुल फ्री होता है, जो आइन कर रही है, हना subscribe कर रही है, बेल आइकन दबाएए, कुछ भी नहीं, बस आपके साथ की नेट है, टेलिग्राम ग्रूप में सारे लेक्चर्स की PDF आपको मिलेंगी, क्विजिज मिलेंगी, GS की क्विज अब सुरू हो रही है, CDP की क्विज करीब 10 दिन से सुरू हो चुकी है, अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको कम सब्सक्राइब एक हजार से दिक कुछ टेलिग्राम ग्रूप में मारे GS की मिलेंगे, शांदार, टेस्सीरीज अरड़ी चल रही है, UPPCS की, अलग-अलग परिश्चा, अब सीटेट की भी टेस्सीरीज में डाल दी है, उसने पहला वन जीव संग्रक्षन बॉंड जारी किया है, मतलब यह बॉंड आपको दे रहे हैं, इतने पैसे ले रहे हैं इस टाइप से हना, FD टाइप में, फिक कुछ समय के बाद वो जब बॉंड का टाइम पूरा हो जाता है, तो पैसे वापस दे दी जाते हैं कुछ इंट्रेस्ट के साथ हाना, अब यह क्या होतने ऐसे बॉंड कि मतलब मा लेजे यह वाइड लाइफ कंसर्वेशन बॉंड है ना, डॉलर का वो बॉंड पेपर होंगे हाना कीमत के और इससे जो लाभ मिलेगा उसको यूज किया जाएगा काले गैंडे हाना जो ब्लैक रिनोसूरस हैं उनके यह ज रहेे conservation को लेकितर पेपर में ओक्षन अथी संभावित मुझको डिख रहा है ना, आदी संभावित डिख रहा है, हाँ जि नेक्ट्ट rash ridiculous исैंटर कहां बना है, i qualidade ब्रिक्स देशों का वैक्सीन रिसेंटर इस वर्तमान पर 1920 में नई दिल्ली में फरवरी में नियो दिल्ली पेपर में आएगा यह ठीक है ना को रोकने वाला देखो है नहीं जे नेट जीरो आज कलिए नेट जीरो बहुत चल रहा है नेट जीरो मतलब प्लस माइनस करके किसी तरह जीरो अच्छे और बुरी चीज दुनों को मिला जीरो हो को इंप्रूव करने के लिए इन्वेस्टमेंट की है और इसका लक्ष क्या रखा है नेट जीरो मतलब एक प्रकार से न्यूट्रल हो जाए मतलब वाटर की जो वेस्टेश है वह बिल्कु रिडीस हो जाए और वाटर इंफ्रस्ट्रक्चर में इंडिया अच्छी से डविलप हो जाए ठीक है जर्मनी के इसमें खासा रोल है ठीक तो इंपॉर्टन है थोड़ा सा ध्यान देना है वन ओशन समिट एक समुद्र समिट हाली में कहां अईजित किया गया फरवरी में फ्रांस में फ्रांस में फ्रांस में फ्रांस में फ्रांस में फ्रांस में वन ओशन समिट हना एक समुद्र समिट या सम्मेल नेक्ट कोशन रिहाइशी इलाकों में भी द्रोन उड़ा सकते है ठीक है वो देश कौन सा है one and only इसराइल, इसराइल है भाई, ठीक चलो, next है quit tobacco app किस ने जारी किया है, तमाखु को किस प्रकार से तमाखु की आदत को छुड़वाया जाए, ये quit tobacco app किस ने जारी किया है, कौन करेगा, विश्व स्वास्त संगठन, ठीक है, विश्व स्वास्त संगठन, साथ अपरा लोनी 148 को स्थापित हुआ था, कोवीड में इसका बहुत मजाक बना, next question, intellectual property right index 2022, मतलब, बौधिक संपदा, सूच कांग, बौधिक संपदा सूच कांग, ठीक है, तो वो है, इंडिया है, 43 पे अमरीका है, रैंक वान पे, बहुत दिनों से रैंकिंग चेंज हो नहीं रही है, तो इंडिया है 43 पे बच्चे, IPR इंडेक्स में, और USA है रैंक वन पे, ठीक है, बौधिक रूप्स है, मतलब, जो पेटिंग स्वगर होते हैं, नई अविश्कार होते हैं, इस बारे में, किस देश में कितने होते हैं, कोवीड फेंड्स क्या है, य कनाडा, ठीक है, ध्यान देजेगा इसको, कनाडा, डन, नेक्स्ट कोशन, देखें, ये करन्ट अफेर भली में, यूपी पीसेस के लिए करा रहा हूँ, लेकिन अगर आप कोई भी परिक्षा दे रहे हैं, चार-पाज महीनों में, लेकिन मानिया आग के लिए बहुत इंप क्या है ये, ये एक चकरवारती तूफान था, ठीक है, कहां पर आया था, मेडगासकर में आया था, बस, मेडगासकर के तटो पर आया था, इस तूफान का नाम रखें, कुछ दिन पहले ही, भारत के पूर्वी तट पर एक तूफान आया है, उसका नाम बताये तो, जल्ली के अंदर का UPI के तौरा, थबको पीशे छोड़ दिया है, ठोक दिया है, हाना आने अल टाम में ये ATM को रिप्लेस कर देंगे, वीजा, मास्टर कार्ड डरेग्वेस से, तो UPI क्या है, कि महलब एक पेमिंट ट्रांजेक्शन सिस्टम है, इसके पेमिंट की जा सकती है, अब तो धरे-दरे ओफलाइन भी तयारी इसके हो रही है, भी ओफलाइन भी पेमिंट होगी, आपके मोबाइल में नहीं होगा, आप UPI पेमिंट कर दोगे, पेटियम कर दोगे, Google पे कर दोगे, फोन पे कर दोगे, हाना, इंडिया की इस टेकनिक को यूज करेगा, नेपाल, ने ने को जीरो कार्बन वो कर लेंगे, नेट जीरो कर लेंगे, हाना, इस टार्गेट बे काम कर रहे हैं ये लोगों, तो ध्यान देना होगा आप लोगों को, नेस्ट कोशन क्या है, 21 वर्ल सस्टेनिबल डबलब्लोप्लमेंट समिट, 21 विष्व, सतत्विकास सम्मेलन कहां आ जीद करवा था, Terry, The Energy Research Institute, The Energy Research Institute, बहुत इंपोर्टन है, नाम से मस्त लग रहा है, नेक्स्ट कोशन, कतर को, नाटो ने नौन अलाए, नाटो अलाइन्स किया है, हाना, कि बतल साथ शामिल ने किया, उसके अलावा उसको, उसको साथ लिया बस हाना, नाम के लिए, अभी किस गोशना की है, नाटो के मेंबर्शिप लेनिंग के लिए, राशिया ने उसको धंकी भी दिया, राशिया ने अज मारियो पोल भी जीत लिया है, युद अब निरनायक मोड की और जा रहा है, और कुछी दिनों में आप देखेंगे, युद समाप्त होगा, विकाज राशिय नाटो का युद धभ्यास, ठीक है, ध्यान देना आपको, नाटो का युद धभ्यास था, cold response, ठीक, ध्यान देना आपको, यह कहाँ हुआ यह मुझे बताएगा, यूरोप में हुआ है न, यहाँ, बताएगा, गोश टी, यह क्या है, गोश टी, नासा का सेटेलाइट है, ज ठीक है, नासा का एक सेटलाइट है, जो कि किस लिए यूज किया जाएगा, एक स्पेशल कारे के लिए यूज किया जाएगा, वो मुझे बताएगा, देखिए, इंट्रेक्शन का मचाता बाता है, जब आप उसके लिए effort करते हैं, इसके आंसा हम इसली बता सकते हैं, लेकि यही इंट्रेक्शन में चाता हूँ लाइव क्लासे में, तो कि मचाये हैं, चलिए, आदत वही लाइव क्लासे की है, नेक्स्ट कोशन, वागीर क्या है, देखिए वागीर नाम से पता, आप लोग को ध्यान देना होगा, यह इंडियन नेवी, इंडियन नेवी ना जहाज कोशिच करें किसके साथ, फ्रांस के साथ, फ्रांस के साथ मिलकर, तो इन्होंने एक प्रोजेक्ट बना है, प्रोजेक्ट 75, इस प्रोजेक्ट के था है, छह, स्कॉर्पियन क्लास की, अलग-अलग शिरिनी की होती है, युदवेसल, जहाज होते हैं, लड़ा कू जहाज, प एक युद्पोथ है, इंडे नेवी और फ्रांसी मदस जो तो यार हो रहा, प्रोजेक्ट 75 के अंतरगत है, जिसके अंतरगत 6 ऐसी युद्पोथ बनाई जाएंगे, तो वागीर पहला है, ठेके जी? चलिए, next question, तुर्की है, टर्की का नया नाम, पूश लेंगे ये लोग, ठेके चलिए, तो तुर्की का नया नाम तुर्की, चलो, next question, फ्रेंच मिलिटरी, हाँ, नौ सालों के बाद, फ्रांस ने अफरीका के एक देश से, फ्रांस ने अफरीका के एक देश से अपनी सेना वापस गुला ली है, सांती सेना, वो कौन सा देश है, माले, ठेके बहुत ही गरीब देश है, बहुत ही गरीब, वो मिसे गरीब देश है, ठेक, मतलब बहुत ही और असुरक्षित और पॉलिटिकली अनिस्टेबल देश है, ठेक, next question, दावोस समिट होता है, वो ना सर्दियों में वाल्ड एकॉनिमिक फॉरम, विश्वार्तिक मंच के दोरा होता है, सब बड़े-बड़े कोट और बड़े हैं जगा स्विज एलेंड में जाके दावोस में बैठते हैं लोग है, और वो हाँ समिट हुआ, हर साल होता है, अर्थिवस्ता से जुड़ा हुआ, अपने व्यूज देते हैं, इस बार के थीम क्या थी, state of world, विश्र की स्थिति, state of world यह कुषन आरा पेपर में, काली मंतान, काली मंतान कहां है, बार्नियो आइलेंड पर, मैंने पहले भी कर रहा है था, बार्नियो आइलेंड जो तीन देशों के बीचे में बटा हुआ है, इंडोनेशिय के सभी हक है, तो काली मंतान की सूंसान जगहों पर राजधानी को कर तो काली मंतान जो है वो इंडोनेशिया की नई राजधानी बनेगी ठीक है जो की बॉर्णियों आइलेंड पे है इसी के साथ आज की करेंट की सेवाई समाप्त होती है अगले लेक्शे में जल्दी मिलेंगे करेंट के फेक्वेंसी जाता होगी है यूपी टैस सीरी यूपी बोर्दी करेंगे आपको लेकिन हाँ शानदार कोशन है तो अमेद करता हूँ लेक्शे आपको अच्छा लगा हुगा थैंक यू थैंक यू सो मच बाबाए थैंक यू